हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तो आज का टॉपिक है कि सुप्रीम कोर्ट ने फाइनली डिसाइड कर दिया है कि BS4 vehicle को 31 मार्च 2020 के बाद पूरी तरीके से बैन कर दिया जाएगा। तो जानेंगे ये BS4 क्या है और ये बैन क्या है और ये बैन लगने के पीछे क्या क्या रीजन थे। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। एक्चुअल में BS short form में भारत स्टेज की, यानी कि भारत स्टेज इमिशन स्टैंडर्ड, यानी कि ये जो BS4 है एक स्टैंडर्ड है जो कि गवर्न करता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। और इस स्टैंडर्ड्स को बनाने के पीछे जो मोटो है वो यह है कि हमारे देश में चलने वाले जितने भी कार हैं, जितने भी इंजन हैं, चाहे वो जनरेटर हो, डीजल इंजन हो, पेट्रोल इंजन हो, उन सबसे निकलने वाले स्मोक के अंदर जो ऐसे पार्टिकल होते हैं जो कि एयर को पॉल्यूट करते हैं, यानी कि एयर पॉल्यूटेंट, उनको रेगुलाइज करना। और इस स्टैंडर्ड्स को लागू करने की जिम्मेदारी है हमारे minister of environment, forest and climate change के पास। तो देखते हैं अब इस बैन के बारे में। एक्चुअल में सेंट्रल गवर्नमेंट ने 2016 में ही डिक्लेयर कर दिया था कि हम 2020 में BS6 को लागू कर देंगे। अभी हाल में आपको पता होगा कि BS4 के व्हीकल हमारे कंट्री में अलाउ हैं जो रोड पर हैं, लेकिन उसके बाद BS5 आना था। लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या कहा कि हम अपने एनवायरनमेंट को ध्यान में रखते हुए BS5 को स्किप कर देंगे और डायरेक्टली पहुंच जाएंगे BS6 पर। और ये उन्होंने करा है यूरो 6 को देखते हुए। जिस प्रकार यूरोप में इस समय यूरो 6 स्टैंडर्ड चल रहा है, तो इंडियन गवर्नमेंट भी चाहती थी कि इंडिया में भी यूरोप की तरह ही एनवायरनमेंट अवेयरनेस के लिए BS6 standard ला दिए जाएं। तो गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया। अब बात करते हैं BS4 की। अप्रैल 2017 से BS4 गाड़ियों का इम्प्लीमेंटेशन हमारे देश में लागू हो चुका था, यानी कि मार्च 2017 से पहले जितनी भी गाड़ियां थी वो BS3 थी और उन पर बैन लगा दिया गया था। और अप्रैल 2017 के बाद सिर्फ BS4 गाड़ियों को ही बेचने की और उनके रजिस्ट्रेशन करने की परमिशन ऑटो मैन्युफैक्चरर और ऑटो डीलरों को दी गई थी। जब सेंटर ने यह डिसाइड किया कि 2020 में हम BS6 लाएंगे और 5 को स्किप कर देंगे, तो कुछ ऑटो डीलर और मैन्युफैक्चरर कोर्ट चले गए इसके खिलाफ, क्योंकि उनके पास इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी और उनके पास बहुत सारा स्टॉक पड़ा हुआ था।
तो उनकी एप्लीकेशन पर एक कोर्ट का ऑर्डर आया 24 अक्टूबर 2018 को, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि किसी भी तरीके का एक्सटेंशन ऑटो डीलरों को और मैन्युफैक्चरर्स को नहीं दिया जाएगा कि BS6 का इम्प्लीमेंटेशन 2020 अप्रैल के बाद किया जाए। उन्होंने कहा कि हमारे देश के सिटीजन की हेल्थ ज़्यादा ज़रूरी है आपकी वेल्थ से, क्योंकि हमारे देश का पॉल्यूशन एक क्रिटिकल लेवल तक पहुंच चुका है। साथ ही कोर्ट ने यह कहा है कि हम सिटीजन की हेल्थ के साथ किसी भी तरीके के कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते हैं, जबकि कुछ ऑटोमोबाइल कंपनियां यह चाहती हैं कि इस टाइमलाइन को बढ़ा दिया जाए और कुछ पैसा अपना बढ़ाकर या बचाकर अपने प्रॉफिट में ऐड कर लिया जाए। लेकिन कोर्ट ने साफ साफ कह दिया कि BS6 का इम्प्लीमेंटेशन 1 अप्रैल 2020 से ही लागू होगा। इसी को देखते हुए FADA means federation of automobile dealer association ने एक एप्लीकेशन फिर से फाइल करी सुप्रीम कोर्ट में, और उसके पीछे उन्होंने यह आर्गुमेंट करा कि उनके पास बहुत सारा अभी BS4 का स्टॉक पड़ा है और वह 1 अप्रैल 2020 से पहले उस स्टॉक को खत्म नहीं कर सकते, जिसके कारण उनके ऊपर फाइनेंशियल डेप्ट ज्यादा आ जाएंगे, उनको बहुत सारा लॉस होगा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसकी सुनवाई करी और रिसेंटली 14 फरवरी 2020 को सुप्रीम कोर्ट ने उनकी जो अपील थी उसको रिजेक्ट कर दिया और इस अपील को रिजेक्ट करते हुए justice Deepak Gupta and justice Arun Mishra ji ने कहा कि किसी की भी तरीके का टाइम एक्सटेंशन नहीं दिया जाएगा BS6 को लागू करने के लिए, यानी कि 31 मार्च 2020 लास्ट डेट होगी जब BS4 vehicle को बेच सकते हैं और उसका रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। लेकिन 31 मार्च 2020 के बाद ना तो BS4 vehicle बेचे जाएंगे और ना ही इनका रजिस्ट्रेशन किया जाएगा। अब बात करते हैं ये BS standards यानी कि भारत स्टेज स्टैंडर्ड किस किस साल में लागू हुए और कब कब ये हमारे देश में इम्प्लीमेंट हुए। तो यहाँ देखिए, जो सबसे पहला स्टैंडर्ड्स हमने लागू करा था वो करा था 2000 में। ये पूरे देश में एक साथ जून 2000 में लागू करा गया था। और BS2 की बात करें तो NCR में तो ये 2001 से ही लागू हो गया था, लेकिन पूरे देश में अप्रैल 2005 में इसका इम्प्लीमेंटेशन हुआ था। BS3 का इम्प्लीमेंटेशन पूरे देश में अप्रैल 2010 में हुआ।
BS4 का इम्प्लीमेंटेशन पूरे देश में 2017 में हुआ। BS5 को भारत सरकार ने स्किप कर दिया है और BS6 का इम्प्लीमेंटेशन NCR में अप्रैल 2018 से ही चालू हो गया है, लेकिन पूरे देश में इसको लागू करने की जो योजना है वो अप्रैल 2020 है। अब बात करते हैं कि BS6 और BS4 में क्या डिफरेंस है। ये एक हमारी सारणी है या कह सकते हैं टेबल है। ये देखिए, ये साइड में आपका BS4 norms है और ये BS6 norms है। आप देख सकते हैं ये हमारे जो हार्मफुल केमिकल्स हैं या एयर पॉल्यूटेंट जो हमारे एयर को पॉल्यूट करते हैं, ये उनके नाम है CO carbon monoxide, HC hydrocarbon, NOx nitrogen oxide, PM particulate matter. ये इसकी यूनिट है ग्राम पर किलोमीटर में। आप ये देखिए, ये क्लास लिखी है M and N1 class, ये पैसेंजर व्हीकल है। N1 class ये आपका कमर्शियल व्हीकल है जिसमें सामान ढोया जाता है, एंड N1 class third ये भी हमारी कमर्शियल व्हीकल है जिसमें सामान ढोया जाता है, लेकिन ये वजन में ज्यादा है। आप नीचे देख सकते हैं ये इनके कमेंट है। आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर हम बात करते हैं पेट्रोल व्हीकल में, तो यहाँ देखिए SC plus NOx इस क्लास में देखिए 0.30 है BS4 में, और यहाँ देखिए BS6 में ये 0.17 है, यानी कि कम करी गई है। तो इस प्रकार से इस टेबल को आप पॉज करके देख सकते हैं। कुल मिला के यह है कि BS6 में एयर पॉल्यूटेंट या एयर पॉल्यूशन को कम करने वाले केमिकलों का इमिशन कम करने की बात करी गई है। तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यह दिया गया डिसीजन इन्वायरमेंट के लिए और भारत देश के नागरिकों की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आपको बहुत नॉलेज मिली होगी। तो इसी तरीके के वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो मिलते हैं नए टॉपिक के साथ नए वीडियो में, अगले वीडियो में। Thank you.